तो दोस्तों, मैंने यहाँ meesho को ओपन कर दिया है। यहाँ आपको दिख रहा होगा meesho का इंटरफेस। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, अगर आप meesho से शॉपिंग करते हैं तो आपको यहाँ पे थोड़ी दिक्कत आ रही होगी, क्योंकि आपके प्रोडक्ट यहाँ पे रिफंड रिटर्न कुछ नहीं हो रहे होंगे। आपने प्रोडक्ट मंगा लिया है, आपने आपने पेमेंट वगैरह यहाँ पे कर दी है और उसके बाद फ्रेंड्स आप चाहते हैं कि मेरा प्रोडक्ट वापस चला जाए, लेकिन वापस रिटर्न नहीं हो रहा है। यहाँ पे थोड़ी थोड़ी समस्याएं हैं जो कि मैं बताऊंगा आपने क्या किया, आपका प्रोडक्ट क्यों नहीं रिटर्न हो रहा है, यही बताऊंगा। तो वीडियो को अभी से लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो दोस्तों
तो यहाँ पे आपने देखा ये meesho का इंटरफेस था। यहाँ से आप कुछ भी खरीद सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स आपने कोई ऑर्डर कर रखा है। देखिए मैं अपने my order में जाता हूँ, यहाँ मैंने ये टी शर्ट ली थी। अगर मैं इसको यहाँ रिटर्न करना चाहता हूँ तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये रिटर्न नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक गलती कर दी है, या तो मैंने उस पैकिंग को फाड़ कर इस टी शर्ट को निकाल लिया है उस पैकिंग से। और फ्रेंड्स जब भी मैं इसे वापस करने की, रिटर्न करने की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे ये रिटर्न नहीं हो रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने उस पैकिंग को फाड़ दिया यहाँ पे और मैं इस पैकिंग को उस पैकिंग जैसा नहीं कर पा रहा हूँ। यहाँ पे उसे टी शर्ट को वैसा फोल्ड नहीं कर पा रहा हूँ, वैसे अच्छे से पैकिंग नहीं कर पा रहा हूँ जैसे मेरे पास ये टी शर्ट आई थी। तो यहाँ पे रिटर्न करने के लिए फ्रेंड्स अगर आप उस पैकिंग को फाड़ लेते हैं और उसे ट्राई भी कर लेते हैं, ट्राई करके मतलब पहन कर देख लेते हैं और उसके बाद उसको फोल्ड करते हैं और फोल्ड करने के बाद आपसे वो वैसे ही फोल्ड नहीं हो पाती तो आपको दिक्कत हो जाती है यहाँ पे रिटर्न करने में। यहाँ होता ये है फ्रेंड्स, आपने यहाँ पे क्लॉथ्स यानी कि कपड़ों पे ज़्यादा देखा होगा, कपड़े यहाँ पे रिटर्न नहीं हो रहे हैं, बाकी सारे प्रोडक्ट यहाँ रिटर्न हो जाते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने भी काफ़ी कुछ रिटर्न किया है, काफ़ी सामान मैंने मंगाया और रिटर्न भी किया, कपड़े भी मैंने रिटर्न कर दिए, टी शर्ट वगैरह यहाँ मैंने मंगाई थी वो सारी मैंने यहाँ पे रिटर्न कर दी थी। लेकिन अब फ्रेंड्स ये नहीं हो रहा है, क्योंकि आप लोग कोई भी सामान मंगाते हैं, कोई भी कपड़ा आपने मंगाया, मान लीजिए कोई कुर्ती आपने मंगाई, उस कुर्ती को पहन लिया, ट्राई किया, अपने भाई या बहन को दिखाया पहनकर, मेरी कुर्ती आ गई है, मैंने ये देखो कैसी लग रही है आप बताओ, वो बताते हैं अच्छी है तो आप रख लेते हैं। अगर वो कहते हैं ये सही नहीं है तो फ्रेंड्स आप वापस कर देते हैं और रिटर्न करना चाहते हैं। और रिटर्न करने के लिए यहाँ पे meesho हमेशा तीन चार फ़ोटो मांगता है। आप उसको पैक करते हैं, पैक करने के बाद फ्रेंड्स उसको आप रिटर्न मारते हैं तो रिटर्न नहीं होता है। यहाँ पे वो, वो पैकिंग आप वैसी नहीं कर पाते, आप फोल्ड अच्छे से नहीं कर पाते। यहाँ मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए हुए हैं फ्रेंड्स, आपको मैं बता नहीं सकता कितने कमेंट आ रहे हैं, मैंने कपड़े मंगाए थे, ये मंगाया था, वो मंगाया था, लेकिन रिटर्न नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ यही समस्या है, आपने मंगा तो लिया है लेकिन आप रिटर्न करते समय उसे अच्छे से फोल्ड नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स ज़्यादातर ये प्रॉब्लम सिर्फ कपड़ों में आ रही है। आप हेडफोन वगैरह कुछ भी मंगाएंगे, जूते चप्पल कुछ भी मंगाएंगे तो आसानी से रिटर्न हो जा रहा है। डिलीवरी बॉय आपसे पिकअप भी अच्छे से कर ले रहा है। यहाँ पे फ्रेंड्स आप रिटर्न कर रहे हैं और डिलीवरी बॉय आपके पास आता ही नहीं है। आपने रिटर्न कर दिया और उसके बाद डिलीवरी बॉय आपके पास नहीं आएगा तो वो रिटर्न नहीं होगा, क्योंकि फ्रेंड्स हेड ऑफिस से उसके पास कोई ऐसा मेल या फ़ोन नहीं आता है जिससे वो आपके पास आए और आपका सामान ले जाए। यहाँ पे अगर आपके पास जूता है, आपने जूता कोई रिटर्न किया है तो जूता आसानी से यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि उसमें कोई स्क्रैच वगैरह नहीं आएगी। आपने पहन के देखा और पैर से निकाला, पैक किया और रिटर्न कर दिया, यहाँ पे पिक्चर अपलोड की और रिटर्न हो जाएगा। लेकिन कपड़े में फ्रेंड्स आप रिटर्न नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आप अच्छे से फोल्ड नहीं कर पा रहे हैं। तो जो भी कपड़ा आप मंगाते हैं उसे बढ़िया से आप फोल्ड कीजिए, पैकिंग कीजिए अच्छी सी और उसे रिटर्न मार दीजिए। यहाँ मैं फिर बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आपने अगर कोई कपड़ा मंगाया है, कोई भी पहनने के लिए कुर्ती, कुर्ता, शर्ट, टी शर्ट या कुछ भी मंगाया है, तो उसे सबसे पहले जैसे आपने पैकिंग को खोला, जैसे ही आपके पास फोल्ड हुई हुई आई थी वो पैकिंग, वैसे ही आप उसको फोल्ड कीजिए, वैसे ही अच्छे से उसे फोल्ड कीजिए और वैसे ही अच्छे से उसे पैक में डालिए और उसके बाद उसकी पिक्चर क्लिक कीजिए, उसको अपलोड कीजिए रिटर्न करते समय, जिससे आपका प्रोडक्ट आसानी से रिटर्न हो जाएगा। आपके पास पिकअप बॉय आएगा, डिलीवरी बॉय आएगा, आपसे लेके चला जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो यहीं तक था। आप जब भी रिटर्न करें कोई भी प्रोडक्ट तो उसे अच्छे से फोल्ड करें और अच्छे से पैकिंग करें, उसमें कोई स्क्रैच ना दिखे, ऐसा लगे जैसे कि आपने इस पैकिंग को खोला ही नहीं था। बस इतना सा काम करना है और रिटर्न कर देना है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।